नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari। दोस्तों, हरियाणा के दूसरे मुख्यमंत्री Rao Birender Singh जी की कहानी पर आज फिर से बात करते हैं और इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, अहिरवाल की राजनीति में जो Rampura House है वो एक ऐसी जगह है दोस्तों जिसको कभी दरकिनार नहीं किया जा सकता है। और राजनीति में जो शुरुआत Rampura House से राव बहादुर बलबीर सिंह जी ने की थी वो उनके दत्तक पुत्र Rao Birender Singh जी ने भी कायम रखी। वो चाहते तो आईपीएस बनकर एक शानदार जिंदगी जी सकते थे, लेकिन Rampura House की राजनीति को ही उन्होंने आगे बढ़ाया। तो इसके पीछे एक बहुत बड़ी लिगेसी है दोस्तों जिसको वो आगे चलाना चाहते थे, क्योंकि Rampura House राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक रूप से अहिरवाल की एक किस्म से जान हमेशा रहा है। और राजनीति में दोस्तों अगर मित्र होते हैं तो शत्रु भी खूब होते हैं। मित्रों और शत्रुओं को अंगीकार करके ही राजनीति की सीढ़ियां चढ़ा जा सकता है। अब क्या Rao Birender Singh जी सेना से कैप्टन पद से रिटायर होकर आईपीएस ना बनकर जब Rampura House पहुंचे तो ये चीजें सारी उनको क्या थाली में परोस कर मिली? ये जो Rampura House को चौधर मिली, इस चौधर के लिए उन्होंने एक बड़ा लंबा संघर्ष किया है दोस्तों। और वो जब सेना से कैप्टन रिटायर होकर Rampura House पहुंचे थे तो राव बलबीर सिंह जी की संपत्ति के साथ ही उनकी राजनीतिक विरासत को भी संभालना उनको था। ये सबसे बड़ी चुनौती थी। और जो विरोधी थे Rampura House के, आज भी उन Rampura House के निश्चित तौर पर विरोधी होंगे, लेकिन तब के विरोधी चाहते थे कि Rao Birender Singh को शुरुआत में ही मसल दिया जाए ताकि जो Rampura House है उसका राजनीतिक और सामाजिक दखल हमेशा के लिए अहिरवाल से खत्म किया जा सके। लेकिन Rao Birender Singh किसी भी हालात में जुड़ने के लिए तैयार नहीं थे और शायद सेना में काम करना एक मानसिक रूप से वो इसके लिए तैयार हो गए थे, तो वो अपने विरोधियों से टकरा गए। और ये भी सही है कि अगर अहिरवाल की जनता उनका साथ नहीं देती तो Rao Birender Singh जी कुछ नहीं कर पा सकते थे। राव बलबीर सिंह जी से जो विरासत उनको मिली, जो प्रेम अहिरवाल की जनता का मिला, वो उनके काम आया। और Rampura House की गद्दी संभालते हुए उनके साथ चट्टान की तरह उनकी जो बहन है वो सावित्री देवी जी, जिनको Baiji भी कहते थे, वो आज भी क्षेत्रीय जनता में उनके नाम का सम्मान है, वो खड़ी रही। और Rao Birender Singh जी के सामने तब राजनीतिक रूप से अगर बड़े चुनौती का नाम लिया जाए तो Rav Gajraj Singh उस समय मौजूद थे। क्षेत्र में उनका बड़ा नाम था, रसूख था और बहुत अच्छे वक्ता वो थे। वो समझते थे Rampura House में कि Rao Birender Singh जी अगर स्थापित हुए तो फिर उनको दिक्कतें आएंगी। तो राव बलबीर सिंह के सामने Rampura House को संभालते हुए मुश्किलों की बारिश जब शुरू हुई तो फिर नहीं रुकी। रेवाड़ी और गुड़गांव में जो दीवानी और फौजदारी मुकदमों के उन पर एक किस्म से बाढ़ कर दी गई थी और रोजाना उनका अदालतों में आना जाना लग गया था। 302 और 307 के मुकदमों का चक्रव्यूह में भी उनको फंसाने की कोशिश की गई। और दोस्तों, आज भले ही Rampura House एक ऐसा नाम है जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, लेकिन एक दौर वो भी था कि गुड़गांव के में कोई वकील उनके मुकदमों में हाथ डालने से मना कर गया था, एक भी वकील नहीं मिल रहा था। तब Rao Birender Singh जी ने हिसार से अपनी पैरवी के लिए वकील बुलवाए थे। उन पर सांप्रदायिकता के आरोप भी लगाए गए। राव मोहर सिंह, चौधरी यासीन खां, ये सब विधायक थे उसमें, और राव बलबीर सिंह जी के राजनीतिक विरोधियों के तौर पर सक्रिय वो रहे थे, तो अब Rao Birender Singh जी के भी थे। और इसी दौरान गुड़गांव के उपायुक्त होते थे सरदार नरेंद्र सिंह। उनको ये सूचनाएं तब दी गई और दबाव बनाया गया कि Rampura House में Rao Birender Singh ने हथियारों का जखीरा जमा कर लिया है और वो मारकाट में हिस्सा लेंगे, मारकाट करने की उन्होंने तैयारी कर ली है। Rao Birender Singh पर मुस्लिमों को Rampura House में पनाह देने के भी आरोप लगाए, षड्यंत्र उन पर रचने के आरोप लगाए। और इसके बाद जो उपायुक्त थे सरदार नरेंद्र सिंह जी ने राय बहादुर चुन्नीलाल मल्होत्रा जी उस समय जो सुपरिटेंडेंट होते थे पुलिस के, उनको आदेश दिया कि वो फौज की एक टुकड़ी लेकर Rampura House का घेराव करें और उनकी तलाशी लें और Rao Birender Singh जी को अगर कुछ मिलता है तो गिरफ्तार करें। फौज की टुकड़ी का नेतृत्व लेफ्टिनेंट कर्नल राय कर रहे थे और पूरे Rampura House को इसके बाद घेरा गया। महल की दीवारों पर हथियारबंद जवान तैनात थे और इस दौरान फायरिंग भी हुई। और बताते हैं कि Rampura House की दीवारों पर गोलियां चलने के निशान आज तक मौजूद हैं। और इस गोलीबारी में रामपुरा गांव का एक दलित भी गोली लगने से मारा गया था। और इस जो पूरी कवायद थी इसके दौरान भी Rao Birender Singh ने अपना जो आपा है वो नहीं खोया, वो धैर्य के साथ पूरी कार्रवाई को देखते रहे। और फिर सीधे जाकर पुलिस के जो एसपी थे चुन्नीलाल मल्होत्रा जी, उनसे वो मिले और उनको गोलीबारी बंद करने को कहा और कहा कि आप Rampura House मेरे साथ चलें और खुद अपनी आंखों से देखें, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, अगर मैं कसूरवार हूं तो मुझे गिरफ्तार करें। इसके साथ ही उन्होंने शर्त लगाई थी कि Rampura House में चुन्नीलाल जी के अलावा कोई और नहीं घुसेगा। तो एसपी चुन्नीलाल बड़े जिगर वाले आदमी वो थे और उस तरह की सूचनाओं में अकेले जाना बहुत रिस्की था, लेकिन Rampura House का उन्होंने कोना कोना अकेले तलाशा, लेकिन कुछ भी आपत्तिजनक उनको नहीं मिला। इसके बाद चुन्नीलाल मल्होत्रा जी अपने साथी Rao Birender Singh जी को जीप में बिठाकर जिला मजिस्ट्रेट गुड़गांव के पास ले गए और चुन्नीलाल ने पूरी ईमानदारी से अपनी बात रखते हुए Rao Birender Singh को बेकसूर बताया और कहा कि इनके खिलाफ ये साजिशें थी। इसके बाद सरदार नरेंद्र सिंह जी ने उनको हर तरह के आरोपों से बरी कर दिया। Rav Gajraj Singh और राव मोहर सिंह जी भी उस समय बताते हैं कि वहीं पर मौजूद थे और वो बड़े मायूस हुए। और इसके बाद उपायुक्त सरदार नरेंद्र सिंह ने चौधरी यासीन खां, राव मोहर सिंह और राव गजराज सिंह पर मुकदमा चलाने के आदेश दिए थे और बताते हैं कि उनको फिर हिसार जेल में रखा गया था। हालांकि ये रिकॉर्ड मैं नहीं देख पाया। और इस तरीके से Rampura House पर जो साजिश के बादल थे, Rampura House पर जो खतरे के बादल थे, उससे Rao Birender Singh ने पार पाई। बहुत साल उनको लगे, बहुत सालों में वो इस मुकदमेबाजी से निकले हैं और इस वजह से राजनीति में Rampura House के विरोधी हैं वो आज तक सक्रिय हैं। बहुत झूठे सच्चे आरोप लगते रहते हैं और राजनीति में जितने प्रशंसक होते हैं दोस्तों, उतने विरोधी भी होते हैं। तो Rampura House को हमेशा ही चुनौती दी जाती रही है, तभी तो जो कैप्टन अजय यादव हैं 5 बार वहां से रेवाड़ी से विधायक बने हैं। चुनौती देकर ही कोई किसी को आगे जा सकता है, लेकिन इसके बावजूद Rampura House की राजनीति में दखल, अहिरवाल के लोगों का सम्मान उनको हासिल है और वो आज तक बरकरार है। इसी वजह से राजनीतिक रूप से वो हमेशा आगे रहते हैं। तो ये Rampura House की एक चुनौती थी दोस्तों। कल फिर Rao Birender Singh जी की जो बाकी राजनीतिक यात्रा है उस पर हम आगे चलेंगे। आप अहिरवाल के जो साथी वीडियो देख रहे हैं उनसे फिर मेरा एक बार आपसे आग्रह है कि हम चूंकि मैं मेरा जन्म कंवारी में हुआ, मैं अब रोहता रोहतक में हूँ, पॉलिटिक्स को समझने की कोशिश करता हूँ, एक शौकिया आप जिसको कह सकते हैं, मेरा ये शौक है क्योंकि मैं राजनीतिक रूप से तो सक्रिय नहीं हूँ, मैं तो पत्रकार हूँ। तो आप अहिरवाल में जो भी Rao Birender Singh जी के बारे में आपने सुना, पढ़ा, देखा है, जाना है, कुछ भी आप कोई भी रोचक बात अगर आपको पता हो तो आप comment करके इस जानकारियों को समृद्ध करें दोस्तों। और अगर वो जानकारी इतनी प्रमाणिक अच्छी लगी तो उसको फिर वीडियो में भी हम शामिल करने की कोशिश करेंगे। अहिरवाल के लोग अपनी जो Rao Birender Singh जी की यात्रा है, आप चाहे उनके प्रशंसक हों या आप उनके विरोधी हों, राजनीति को एक राजनीति के विद्यार्थी के रूप में हम समझने की कोशिश करेंगे तो बड़ा आनंद आएगा दोस्तों। इसी आनंद के साथ 3 बजे आपसे मुलाकात होती रहेगी। शुक्रिया, नमस्कार।